हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Studyland पर। आज हम कवर करने वाले हैं gk का एक और टॉपिक जिसका नाम है Scientific instruments। बहुत से वेरियस एग्जाम ऐसे हैं जिसमें एक नंबर का एक क्वेश्चन आ जाता है कि किस इंस्ट्रूमेंट का क्या काम है। अगर आपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह की वीडियोज़ आपके साथ मैं और शेयर कर सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो सबसे पहला जो इंस्ट्रूमेंट है उसका नाम है सोनार। देखिए सोनार का मेन काम क्या है, समुद्र में चीज़ों का पता लगाना है। जितने भी शिप्स होते हैं तो वो समुद्र में अगर जब जा रहे होते हैं तो नीचे क्या है, साइड में क्या है, उस पानी में हमें पता नहीं लगता। तो उस चीज़ों को डिटेक्ट करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है उसको सोनार कहा जाता है। तो आपको याद रखना सोनार किस लिए काम आता है, सोनार समुद्र में चीज़ों का पता लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। दूसरा जो है रेडार। देखिए सोनार और रेडार में फ़र्क क्या है। सोनार किस लिए काम आता है, जो पानी के नीचे जो है चीज़ों का पता लगाता है, और रेडार क्या है, हवा में, यानी कि जितने भी एयरक्राफ्ट हैं वो अगर कहीं से हमारी जैसे कि इंडिया की बाउंड्री में कोई नया एयरक्राफ्ट गुजरेगा या घुसेगा तो उसका रेडार पर वो पकड़ा जाएगा। तो रेडार किस लिए काम आता है, रेडार का यूज़ होता है आपका रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति पर का पता लगाने के लिए, ठीक है। तो रेडार में क्या यूज़ होते हैं, रेडियो वेव्स यूज़ होते हैं, ये भी याद रखना आपने। दूसरा है हमारा नेक्स्ट है हमारा फैदोमीटर। फैदोमीटर का जो यूज़ होता है वो है गहराई का पता लगाने के लिए। तो ये मेज़र क्या करता है, डेप्थ ऑफ वाटर, यानी कि समुद्र में गहराई का पता लगाता है फैदोमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, जो अगला है वो है एनीमोमीटर। देखिए ए से आपने याद रखना है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर का यूज़ क्या होता है, वायु की गति को मापने के लिए, for measuring speed of wind या एयर, ठीक है। तो एनीमोमीटर किस लिए है, वायु की गति को मापने के लिए। दूसरा है पायरोमीटर। पायरोमीटर किस लिए यूज़ होता है, उच्च ताप की माप के लिए, यानी हाई टेम्परेचर को मापने के लिए जो यूज़ किया जाता है वो है पायरोमीटर। नेक्स्ट है बैरोमीटर। बैरोमीटर का यूज़ किस लिए किया जाता है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है बैरोमीटर। बैरोमीटर का यूज़ होता है वायुमंडलीय दाब मापने के लिए, यानी मेजर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं बैरोमीटर। नेक्स्ट है हाइड्रोमीटर। आपने देखे जहाँ भी हाइड्रो वर्ड आ जाता है तो उसका सीधा संबंध जल से या पानी से होता है। तो हाइड्रोमीटर का जो यूज़ किया जाता है वो किस लिए किया जाता है, जल का घनत्व मापने के लिए, यानी डेंसिटी ऑफ वाटर या लिक्विड, लिक्विड की डेंसिटी या वाटर की डेंसिटी मापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है वो है आपका हाइड्रोमीटर। नेक्स्ट है हाइग्रोमीटर। ये था देखिए हाइड्रोमीटर, ये है इसी से मिलता जुलता हाइग्रोमीटर। जो हाइग्रोमीटर की <clears throat> का यूज़ किया जाता है हवा की आर्द्रता मापने के लिए, यानी कि डेंसिटी या फिर water vapour vapours in the atmosphere, यानी कि एटमॉस्फेयर में कितने वाटर वेपर्स हैं, कितने घनत्व है वाटर वेपर्स का उसमें, तो उसका पता लगाने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है वो है हाइग्रोमीटर। हवा की आर्द्रता, कई बार एसएससी के एग्जाम में आ जाता है, तो हवा की आर्द्रता को मापने के लिए जो यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं हाइग्रोमीटर। <clears throat> नेक्स्ट है लैक्टोमीटर, बहुत बार आपने सुना होगा। तो दूध दूध की शुद्धता मापने के लिए जो यूज़ किया जाता है वो क्या है, लैक्टोमीटर। ठीक है फ्रेंड्स, आपको ये भी याद रखना है कि <clears throat> दूध में कौन सा एसिड होता है, तो वो लैक्टो एसिड पाया जाता है, और दूध से जो दही में जमाता है तो वो कौन सा होता है, वो लैक्टोबैसिलस जो है बैक्टीरिया के द्वारा जमता है। तो लैक्टो वर्ड से आपको ये याद रहेगा। नेक्स्ट क्या है, स्टेथोस्कोप। आप सभी जानते हैं कि इसका यूज़ क्या है, बीपी मापने, सॉरी हृदय की धड़कन मापने के लिए। नेक्स्ट है <clears throat> स्फिग्मोमैनोमीटर, इसका यूज़ किस लिए होगा, देखिए डिफ़िकल्ट सा नाम है, बड़ा सा नाम है, हाँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप चीज़ों को दो तीन बार याद रखेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। स्फिग्मोमैनोमीटर का यूज़ जो है वो है बीपी, ब्लड प्रेशर मापने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे मैंने बीपी से रिलेटेड भी कुछ फैक्ट यहाँ पर लिख दिए हैं, तो आप सभी ये नोट कर लेना। नॉर्मल बीपी कितना होता है, हाई बीपी कितना होता है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है लक्स मीटर। लक्स मीटर का जो यूज़ किया जाता है वो किस लिए किया जाता है, लक्स मीटर यूज़ किया जाता है प्रकाश की तीव्रता, स्पीड ऑफ लाइट मापने के लिए। आपने याद रखना है ये भी स्पीड ऑफ लाइट के लिए किसका यूज़ किया जाता है, लक्स मीटर का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है, सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ का यूज़ किया किया जाता है, आप जानते होंगे भूकंप की तीव्रता मापने के लिए। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए जो यूज़ किया जाता है वो है सिस्मोग्राफ। और आपको एक और चीज़ याद रखनी है कि किस पैमाने पर भूकंप को मापा जाता है, तो उसकी यूनिट क्या है, रिक्टर पैमाने पर, जिसके जो आविष्कार किसने किया था, चार्ल्स रिक्टर ने किया था। रिक्टर पैमाने पर भूकंप की जो है वो को मापा जाता है, और जिस इंस्ट्रूमेंट से उसे उसकी स्पीड को मापा जाता है, कितनी स्पीड का भूकंप आता है, वो है सिस्मोग्राफ। ठीक है, एक दो और हैं छोटे इसमें जो आपको याद रखना है वो है कैरेट मीटर और पोलीमीटर। कैरेट मीटर का यूज़ किया जाता है सोने की शुद्धता मापने के लिए, यानी गोल्ड की। ठीक है फ्रेंड्स, और जो पोलीमीटर है वो झूठ का पता लगाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर एक और चीज़ आपने नोट करनी है, देखिए साउंड वेव, वेव्स की ये सारे के सारे किसी न किसी वेव पर डिपेंड रहते हैं, तो आपने साउंड वेव के बारे में कुछ फैक्ट है, जैसे कि जो ह्यूमन है वो कितना साउंड सुन सकते हैं, बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज तक। अगर हम इससे नीचे के ना तो हम मनुष्य जो है इससे नीचे का साउंड सुन सकता है, ना तो इससे ऊपर का। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि इससे नीचे के साउंड को क्या बोला जाता है, तो वो बोला जाता है इंफ्रासोनिक, और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ऊपर के साउंड को क्या बोला जाता है, अल्ट्रासोनिक। एग्जाम में पूछा जाता है कि इंफ्रासोनिक कौन सुन सकते हैं और अल्ट्रासोनिक कौन सुन सकते हैं। इंसान दोनों ही नहीं सुनता, हम जो सुन सकते हैं वो है साउंड वेव, जो इसके बीच में डिपेंड रहता है। तो इंफ्रासोनिक जो सुनते हैं वो है राइनोज, हिप्पोज, ठीक है, वेल्स सुन सकते हैं। और अल्ट्रासोनिक कई बार एग्जाम में पूछा तो अल्ट्रासोनिक बैट सुन सकते हैं, डॉग सुन सकते हैं और डॉल्फिन, चमगादड़ अल्ट्रासोनिक सुन सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का टॉपिक। अगर आपको टॉपिक पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.